Myself, Mamata Sharma, Lecturer CDDM, Government Women's Polytechnic College, Ajmer. मेरा subject है, Drafting and Garmin Construction 3, Subject Code CD 308, Unit No. 6, Topic 2, Draft of Plain Kurta, Part 2. इसमें मैं आपको Plain Kurta की Sleeve, Pocket, Placket and Stand Collar बनाना सिखाऊंगी. Draft of Plain Kurta के Part 2 में मैं आपको कुरते के लिए Satin Sleeve बनाना सिखाऊंगी सबसे पहले. जिसके लिए, Measurements हमने पीछे वाले वीडियो में बताया थे आपको, यहाँ पे हमें Sleeve Length, Sleeve Bottom और Chest Measurement की अवशक्ता होगी. सबसे पहले, 0 to 1, यह हमारी Sleeve Length, Plus Half Inch for Seam Allowance है. 1 to 2 हमारी Bottom Folding है 1 Inch, 0 to 3, 0 to 3 का जो Measurement है, यह हमारा, जितना हमने Front Part के अंदर Arm Hold Depth लिया था, 1 fourth of Chest, Plus Half Inch, उसके बराबर लेंगे, 1 fourth of Chest, Plus Half Inch. 1 to 4, and 2 to 5, यह जो Measurement हमारा, यह 0 से 3 के Equal है. अब हम 0 से 2, 2 to 5, 3 to 5, and 0 to 3, इस Block को बनाने के लिए इस Straight Line के द्वारा Join करेंगे. आगे, 3 to 6, 3 to 6 जो है, यह हमारा, 1 twelfth of Chest, Plus 1 Inch है, जो हम, Arm Hold का Shape देने के लिए Point Mark करते हैं. अब हम, 0 से 6 को Straight Line के द्वारा Join करेंगे. 7 जो है, यह, 0 to 6 का Midpoint है. 8, 0 से 7 का Midpoint है. इसी प्रकार जो 9 है, 9 is the Midpoint of 7 to 6. हमने इस Center Line को, यानि जो 0 से 6 Line है, इसको 3 Equal Part में Divide किया है. 8 to 10, 8 to 10 हम Half Inch लेंगे, और 9 to 11 भी हम Half Inch लेंगे Shape के लिए. अब हमें, 0, 8, 7, 11 and 6 को Slide Curve के द्वारा, जैसा आपको डाइग्राम में दिखाया गया है, Slide Curve के दारा Join करेंगे. जिससे हमारा Front Arm Hole का Shape Ready हो जाता है, या तैयार हो जाता है, इसके बाद, Back Arm Hole का Shape बनाने के लिए हमें, 0 to 10 and 10 to 6 को Join करना है. यहां हमें 9 से Touch नहीं करना है, यह 9 से हलका सा उपर रहता है. इसे हम 0, 10 and 6 के द्वारा यहां पे Join करके, Back Part के Shape को Complete करेंगे. Now, Next, 1 to 12, Half of Sleeve Bottom plus Half Inch, 2 to 13, Half of Sleeve Bottom plus 1 Inch. यह measurement जो है, 2 से 13 का, यह हम 1 से 12 से Half Inch Extra रखते हैं, ताकि जब हम इसे Fold करें, तो यहां पे हमारा जो कपड़ा है, छोटा सा कम ना पड़ें, और यह इस Shape के, क्यूंकि उपर वाइल लाइन स्ट्रेट ना होके थोड़ी सी राइगनल है, तो यह इसमें आराम से Fit हो जाता है. वरना यहां पर अगर हम दोनों को Equal रखके Straight कर देंगे, तो जब इसे Fold करते हैं, तो यहां पे छोटा सा कोना हमारा कम पड़ जाता है. अब हमें 6 तू 12 को Straight Line से Join करना है, और 12 से 13 को भी Straight Line से Join करना है. यह जो हमारे Sleeve है, इसका Front and Back Part है, जिसे हमें Two Piece में Cut करना है, यह Straight Crane म बनेगा और यह हमारी यहां से Sleeve On Fold में है. इस प्रकार हमारी Satin Sleeve के Drafting Complete होती है, क्योंकि यह हमारे कुड़ते का ही Part है, इसलिए हमने इसका Scale जो है, 1 इस तू 10 इंचिस ही यूज़ करना है. नेक्स्ट है हमारी Pocket. इसमें जो हमने Half Inch Seam Allowance एड़ किया है, जब यह Two वाली जो Line है, इस पे हम Fold करेंगे, तो यह वाला जो हिस्सा है, यह हमारा Seam जो है, कुड़ते के साथ जॉइन होती है, इसलिए हमें यहां पे Seam Allowance एड़ करना है. 0 to 4 यह हमारी Pocket की Width है, जिसे हम One Sixth of Chest Measurement लेते हैं. 1 to 5, 2 to 6, and 3 to 7 are equals to 0 to 4 measurement. अर्थात, यह सारे जो measurements हमने लिए हैं, यह One Sixth of Chest Measurement के बराबर है. यह हमारी Fold Line है, अब हम 0, 1, 2, and 3 को Straight Line से Join करेंगे, इसी प्रकार 4, 5, 6, and 7 को भी Straight Line के द्वारा Join करेंगे. इसके बाद, 0 to 4, 1 to 5, 2 to 6, and 3 to 7 को भी Straight Line के द्वारा Join करेंगे, इस Block को Complete करेंगे. 8 जो हमारा, 0 से 4 का Midpoint है, और 8 से 9 हमें 2 Inches लेना है, जो Pocket के उपर का Pointed Shape आता है, उसे बनाने के लिए. अब हमें 0 to 9, and 9 to 4 को Straight Line के द्वारा Join करेंगे, इस Pocket को Complete करना है. ये Pocket जो है, इसमें Seem Allowance हमारा Add है, इसी के अंदर Included है, ये हमारी Straight Train में कटेगी, और इसके भी हमें 2 पीस कट करने हैं, क्योंकि दोनों Side Seem पर हमारी 1-1 Pocket लगती है, इसलिए. Scale इसका Same ही रहेगा, 1 to 10 Inches. Next है हमारी Seem में Stand Collar. ये हमारी Stand Collar है, जिसे हमें बुक्रम पे कट करना है, इसे बुक्रम पे कट करने के बाद, हम इसे जब कपड़े पर कट करेंगे, चिपकाएंगे, उसके बाद कपड़े पर कट करेंगे, तब हम इसमें Seem Allowance Add करेंगे. यानि जब ये Collar हमने बुक्रम पे बनाई है, तो इसमें Seem Allowance Add नहीं है. Collar बनाने के लिए सबसे पहले 0 से 1 का जो Measurement है, ये हमारी Collar Depth है, और यहाँ पे इसमें हमें जितना Shape रखना है, कम से कम 1 4th Inch Shape के लिए रखते हैं, और Maximum हम Half Inch, 3 4th Inch रख सकते हैं. यहाँ पे मैंने इसमें Half Shape के लिए Half Inch Add किया है, तो मेरा Measurement हो गया है, Collar Depth प्लस Half Inch for Shape, 0 से 2 का जो Measurement है, ये हमारा Half of Neck Measurement है, 1, 2, 3 हमारे 0 से 2 के Equal है, अब हम सबसे पहले 0 to 1, 1 to 3, 2 to 3, and 0 to 1 को Straight Line के द्वारा Join करके ये Box Ready करेंगे, इसके बाद 3 to 4 जो है, ये हमारा Half Inch है 4 to 5 हमारा 1, 4th Inch है, अब हम 2 to 5 से Straight Line के द्वारा इसको Join करेंगे, तथा 3 to 6 जो है, ये हमारा 1, 12th of Chest Measurement है, ये हम Neck के Shape के लिए रखते हैं, इसे हम 5, 4, 6, and 1 को Slide Curve के द्वारा Join करेंगे, अब इसी के Parallel हमें ध्यान रखना है, 0 से 7, 0 से 7 हमने Half Inch Extra लिया था, अपना Color में Shape देने के लिए, तो हम इस Line को यहाँ पर 0 से 7 को Mark करेंगे, और उसके बाद जो हमारी 1 से 6 वारी Line है, इसी के Parallel हम 7 से Line होते हुए, इसको 2 तक Join करेंगे, ये जो पूरी Color है, हमारी ये पूरी Equal Measurement में होनी चाहिए, यानि जितना Measurement हमारा 2 से 5 का है, वही Measurement हमा 7 से 1 तक होना चाहिए, और इसमें हम एक चीज ये भी कर सकते हैं, कि यहाँ पर हमने इसको Straight Pointed बनाया है, यहाँ से हम इसमें Curve Share भी दे सकते हैं, अगर हम चाहिए तो, Next है हमारी Placket, Placket, खोड़ता Placket बनाने के लिए, जितनी हमने Placket का Measurement लिया था, 1 फोर्ट ऑफ चैस्ट प्लस 1 इंच, उसमें यहाँ उसकी Length से जादा हम इसमें Half Inch और एड़ करेंगे, Seam Allowance के लिए, और इसकी जो Weight है, यह हम 2.5 इंच, यानि 2.5 इंच के लगबग करने हैं, और यह जो Placket है, यह हमारी कुड़ते पर लगाते हैं, तो इसके दोनों स्प्रीस हम सेम साइज के ही Cut करेंगे, इसमें आपको एक चीज में को और बतानी है, यह जो Collar है, Collar हमारी Cross Grain के अंदर Cut होगी, यहां से On Fold है, और इसमें इसका एक ही Part Cut होगा, Collar का जो प करने पड़ेंगे, क्योंकि एक किस्सा हमारा Front के लिए आएगा, और एक किस्सा हमारा Back के लिए आएगा, बताब एक हमारा अंदर की तरफ जाएगा, और एक हमारा सामने विजिबल होगा, इस प्रकार यह मैंने आपको Plain कुड़ते का Second Part में इसकी Satin Sleeve, Pocket, Stand Collar और Placket, यह चारों चीज का ड्राफ्ट समझाया है, धन्यवाद